हेलो ब्यूटीफुल फैमिली आप कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आपके दिन अच्छे से बीत रहे होंगे। And welcome to my channel आइए मैं आगे आपको दिखाती हूँ एक रेसिपी जो मैंने आज बनाया है। एक्चुअली दिवाली में बहुत जंक हो गया था खाना। पानी भी ढंग से नहीं हो रहा था, बहुत सारा मीठा और ये सब हो गया था। तो अभी थोड़ा सा क्लीन ईटिंग कर रहे हैं हम लोग और मैं आपको आगे दिखाती हूँ लौकी चने की दाल की सब्ज़ी जो मैंने एकदम सिंपल वे में बनाई है और बहुत ही अच्छी बनती है। और मैं आपको lunch में भी दिखाऊँगी। अभी मैं थोड़ा सा चेंज की हूँ अपनी डाइट में। होल व्हीट मतलब आटे की रोटी की जगह मैं थोड़ा बाजरा और ये सब खा रही हूँ, जौर वगैरह की रोटी तो वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। और breakfast भी आज बहुत ही हेल्दी बना है। एक्चुअली क्या है ना, हम सब थोड़ा सा थोड़ा सा हेल्दी होने की कोशिश कर रहे हैं बिकॉज़ दिवाली में बहुत सारा अंड बंड ऊपर नीचे खा रखा है हमने। तो अभी मेरे हस्बैंड भी थोड़ा स्ट्रिक्ट हो गए हैं डाइट वाइट को लेके। तो इसीलिए अभी हम, मैंने breakfast में भी ना चिकपी सैलड बनाया मतलब वाइट चना जिसको काबुली चना भी बोलते हैं, उसका मैंने सैलड बनाया, वो भी मैं आपको आगे दिखाती हूँ।
और ये रही सब्ज़ी की रेसिपी। पहले कढ़ाई गरम कर लिया, उसके बाद ना तेल मैंने कम ही डाला है। एक्चुअली थोड़ा सा मैंने बोला ना अवॉइड कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा ऑयली तो मैं तो बहुत कम तेल में बना रही हूँ, आपको अपने हिसाब से डाल सकते हो। उसके बाद हींग डाल के, हींग डालने के बाद ना फिर आप उसके बाद जीरा डाल दो सिंपल मतलब पचफोरन भी डाल सकते हैं, जैसा आपको फील हो, मैंने ज़ीरा डाला था। जीरा डालने के बाद देखिए स्प्लटर हो गया, उसके बाद अदरक मिर्ची एज़ यूजुअल अदरक मिर्ची डालने के बाद मैं दाल है ना जो सोक करके रखी थी, चने की दाल को मैंने रात में ही सोक कर दिया था और लौकी काट के मैंने रख लिया था तो वो चने की दाल डाल के ना उसको हल्का सा सौटे करूँगी। सौटे इसलिए भी करते हैं कि दाल रात भर पानी में थी, थोड़ा पानी भी उसका ख़त्म हो जाएगा और वो टेस्ट भी सही रहेगा। सौटे करने के बाद आप फिर लौकी मिला दो। लौकी आराम से डालिए एक एक करके। लौकी मिलाने के बाद उसके बाद कुछ ज़्यादा नहीं करना है, इसमें सिर्फ हल्दी नमक डालना है। मेरी सारी लौकी डल गई है। एक लौकी मैंने यूज़ किया था, मतलब मीडियम साइज़ की थी, और चने की दाल भी हाफ़ कटोरी रही होगी फूल के, वो ज़्यादा हो जाती है। और फिर हल्दी नमक डाल के ना आप इसको ढक के रख दो, बिकॉज़ ये धीमी आंच पे ही पकेगा। ढक के रखने के बाद देखिए ये ऐसा हो गया है, थोड़ा सा ये गल गया है। उसके बाद मैंने इसमें ना टमाटर मिक्स कर दिया। टमाटर मिक्स कर रहा है तो हल्का सा नमक भी ऐड करूँगी, बिकॉज़ टमाटर को गलने के लिए भी नमक थोड़ा चाहिए होता है। फिर उसके बाद फिर इसको मैंने कवर करके छोड़ दिया है। अब इसके बाद इसमें बता, अब देखिए मैं इसका कवर खोल रही हूँ, टमाटर भी ऑलमोस्ट गल चुके हैं, मतलब थोड़ा मोड़ा बस फ्राई करने को बचेगा। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर, गरम मसाला जो मेरा घर वाला मसाला जो मैं हमेशा यूज़ करती हूँ, और रेड चिली पाउडर, डाल के फिर मैं इसको एक बार और कवर करूँगी। ये सब्ज़ी ना कवर करके ही बनती है। आप, मैं इसको कुकर में नहीं बनाती हूँ क्योंकि वो टेस्ट नहीं आता है फिर। और देखिए, अब मैंने ये सब्ज़ी खोल दी। अब देखो ये ऑलमोस्ट हो चुकी है। मैं आपको दिखाती हूँ टिल्ट करके। ये देखिए, हो चुकी है सब्ज़ी। अब बस इसको थोड़ा सा आँच को हल्की सी तेज़ करके, बहुत तेज़ मत करेगा, सब्ज़ी जल जाती है। तो हल्की सी तेज़ करके इसको भून लूँगी, फिर इसका फाइनल आउटकम। देखिए, लग रही है ना हेल्दी, टेस्टी, कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं, फट से बन गई और सब्ज़ी रेडी हो गई। <laughs> और ये है हमारा breakfast. चिकपी सैलड्स में मैंने एप्पल, क्यूकम्बर, टोमेटो, अनियन, धनिया और ग्रीन चिली डाल के चाट मसाला, लेमन डाल के मिक्स कर दिया। और ये रहा डब्बा पैक हो गया। और मैं अपने लिए lunch में बना रही हूँ Bajre ki roti. मैंने गर्म पानी थोड़ा लेके इसको गूँथ लिया है। गूँथ करके देखिए ऐसे मैं पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी। और फाइनली मेरी रोटी बन गई। एक मैं गुड़ की रोटी खाऊँगी क्योंकि मुझे गुड़ बहुत पसंद है ठंड में, और ये एक रोटी सब्ज़ी से खाऊँगी। गुड़ की खाने से मेरी मीठे की क्रेविंग भी ख़त्म हो जाएगी।
और विलोहित खा रहा है अपने प्लेन पराठे। वो थोड़ा सैड है एक्चुअली, आज उसको टीवी देखने को नहीं मिलेगा स्कूल से आने के बाद, क्योंकि हमारे डिसाइड हुआ था आइदर ये टीवी देखेगा आइदर ये नीचे पार्क में खेलने जाएगा। तो ही टोल्ड अस कि ये पार्क में जाएगा और अभी ये अपना प्लान चेंज करना चाह रहा है। अच्छा अच्छा, खाना फिनिश करो, खाना फिनिश करो। और इसी के साथ मैं इस व्लॉग को एंड करती हूँ। Please like, share and subscribe. मिलते हैं अगले व्लॉग में।